और आई आप आपको दिखाते हैं इट से नीट तक का सफर अगला जो मामला आपको बताने जा रहे हैं ये दावा करते हैं कि एक कहानी आपको रोला देगी लेकिन उससे ज़्यादा जरूरी ये है कि आपकी जिन्दगी को हॉसलों से भर देगी काम्याबी की जितनी कहानी आपने देखी सुनी हूंगी उन सबसे ज़्यादा प्रेणा दाई है यमुना की कहानी लाल लाल चमकदारी टें जिन्होंने ना जाने कितनी इमारतों को आस्मान चूमने का मौका दिया होगा लेकन जमीन पर रह जाते हैं वो हाथ जो मिट्टी को गढ़कर बुलंदियों की अबारत लिखते हैं चालीस डिगरी का पारा जब आम आदमी को घरों में कैद कर देता है तब इट बनाने वाले का काम शुरू होता है जिस तापमान पर तवचा बगावत कर देती है उस तापमान में अपनी गरीबी मिटाने के खौप देखते हैं इट बनाने वाले क्योंकि कुल जमा कुछ महीनों का काम होता है इट बनाने का जब तक सूरच तपता है इट का काम चलता है मिट्टी खोदना पानी मिलाना उसकी लोई बनाना और साचे में ढाल कर उसे चौकोर सी शकल देने का काम कर रही यमुना एक कहानी बन चुकी है, मिसाल बन चुकी है, प्रेरणा बन चुकी है माटी को गढ़का रीट बनाने वाली यमुना अम मरीजों को जंदगी देने का काम करेंगी यमुना दुर्ग के एक ऐसे गाउं से आती है जहां मरीज, डॉक्टर से दूर और मौत के जादा करीब महसूस करता है डूमर डी की यमुना चक्रधारी के माता पिता के लिए काला अक्षर भैस बराबर है परिवार के पास मोबाइल तक नहीं, टूशन और कोचिंग तो बहुत दूर की बात है बस जलती धूप में पसीने से तर बतर, खोली आखों से देखा गया एक सपना था मा के पास, पिता के पास बैटके फिर पढ़ना चालू करती थी, फिर एक आद घंटे परती थी, फिर उसके बाद फिर काम में थुरा ध्यान देती थी, एक से टेप की रहते था कितनी खुशी लग रही है आज, खुशी बहुत लग रहा है मेरे को सपना तो नहीं देखते हैं सर, लेकिन क्या है, हमारी बच्ची हो फढ़ाई में, जस्वी के बाद टाफ में आई हैं, उसी से उन लोगों कहों सा बढ़ा है और उन लोग जी तोड मेहनत काम भी की और फढ़ाई भी की माता पिता को शायद ये भी नहीं पता होगा कि यमुना चक्रधारी ने आल इंडिया नीट एक्जाम में 720 में से 516 नंबर हासिल किये आल इंडिया रैंक 93,683 और OBC रैंक 42,684 बेटी ने जब माता पिता को बताया होगा कि वो डॉक्तर बनेगी तो उन्होंने भी कहा होगा पहले कोई चूटी काट कर हमें होश में लेकर आओ अपने परिवार के साथ यमुना भी इंट बनाने का काम करती हैं जो थोड़ा बहुत वक्त मिलता तो मिट्टी के सिहासन पर बैट कर सपने को सच करने के लिए मेहनत करती हैं यमुना ही नहीं उनकी बेहन युक्ती ने भी MA हिस्ट्री में टॉप किया है सर बहुत खुसी लग रही है इतने सालों बाद इतने मेहनत के बाद आखिर आज मैं उस मुकामें पहुंच गुंजा मैं जाना चाहती थी मैं डॉक्टर बनने वाली हूँ मुझे बहुत खुसी हो रहा है मुझे लगता था कि मैं कोचिंग करती साय तो मेरा पहले भी हो जाता सेलेक्शन लेकिन नहीं हो पाया तो फिर भी मैंने हिमत नहीं हारी और हर मुश्किलों का सामना किया और अपने होसलों को बुलंद किया और हर परिस्थित्यों में अपने एम को अपने लच्छों को बनाए रखा और उजी की वज़े से मैं आज यहां पहुंची पाई मेरी बहन और मैं मतलब मैं तो यूनिवर्सिटी में मतलब सेकेंड टॉप में आई थी वो तो यूनिवर्सिट में मतलब की इतना 6% लाके डॉक्टर बनने वाली है यह सबसे बड़ी खुसी वाली बात है और इसे मैं नहीं मेरे घर के सभी लोग बहुत खुसे सोचिये जरा जस परिवार के बच्चों के लिए धूल खेलोना हो मिट्टी बिच्छोना हो कोईला श्रंगार हो धूआ उपहार हो उस परिवार से निकल कर डॉक्टर यमुना बनने का संगर्ष क्या आपको ताकत नहीं देता विस्तार से सुनेंगे मिट्टी से उठकर सोन बनने की कहानी मितले शाकूर न्यूज एटीन दुर्ग विरासत में ज्यान धन प्रेणा बहुत दूर की बात है यमना के परवार के पास तो मोबाइल तक नहीं था मिट्टी की जिन्दगी देने वाले हातों ने मरीजों को जिन्दगी देने का सपना क्यों चुना होगा भला देखे मुफलिसी की बेडियों को काट कर मन्जिलों तक पहुँचने की बहुत कहानिया देखी होंगी आपने लेकिन गरीवी की मिट्टी का सीना फाड़ कर एक मज़ूर बिटिया के डॉक्टर बनने का एक किस्सा अलग है मज़ूर माता पिता के पसीने से अफसरी का अफसाना बहुत सुना होगा लेकिन परिवार के साथ-साथ अपने पसीने को पारस बना देने का नाम है यमुना चक्रधारी ना सर्फ यमुना बलकि बहन युक्ती भी जोंपडी में जन्में कोहिनूर से कम नहीं युक्ती ने भी M.A. हिस्ट्री में टॉप किया है सुनिये संगर्ष के सोना बनने की कहानी कौन कहता है कि आस्मा में सुराग नहीं हो सकता एक पत्थर तो तबियत से उच्छालो यारो जी हां इन वाकियों को सही साबित कर दिखाया है दुरुके के डुमर्डी में रहने वाली युम्ना चक्रधारी जिसने हाली में आये नीट के एक्जाम में शांदार सफलता प्राप्ते किये है 42,000 नंबर आया है जिसने ये साबित भी कर दिखाया है कि जो हुनहार होते हैं जिन कोई रूची होती है वो कोई भी अरचने बाधा नहीं बनती है और आज हम इनी से बाचित करेंगे आज कैसा लग रहा है कि किस तरह से तियारी की थी कितने खुशी लग रही है सर बहुत खुशी लग रही है इतने सालों बाद इतने मेहनत के बाद आखिर आज मैं उस मुकामें पहुंच गुण मैं जाना चाहती थी मैं डॉक्टर बनने वाली हूँ मुझे बहुत खुशी हो रहा है किस तरह की अर्चने आई थी जब आप तियारी कर रही थी और सबसे बड़ी बात दी है कि सोचना कैसे सोचा कि आपको नीट के तियारी करना है और डॉक्टर बनना है हारती हुई तरुणाई के बढ़ते हुए आकड़ों के बीच अभाव की दीवारों के बीच कैसे पनब जाता है एक सपना जान लीजिए सर मोबाइल और ट्योसन तो मतलब मुझे जरूरी नहीं लगता क्योंकि ये एकजाम ऐसा है जिसमें हमको मतलब पूरा अपना दुर्ण नेशा बनाया रखना होता है और बहुत patience रखना होता है इसके अलावा बहुत पढ़न भी होता है क्योंकि एकजाम बहुं difficult होता है तो मतलब amazingly मुझे भी होती थी क्योंकि मैं ट्यूसन नहीं करती थी तो मैं अपने डॉट्स हैं क्योंकि हमारे घर में एक ही स्मार्टपून है तो मैं उससे अपने डॉट्स क्लियर करती थी यमुना और युक्ति वो शक्ति हैं जिसकी बुनियात पर कहा जाता है गड़बो नवा च्छतीज गड़ब काम्याबी की यही कहानी मजबूर करती है यह कहने के लिए के च्छतीज गड़िया सबले बढ़िया काम्याबी के इस कहानी को अगर सरकारी किताब का हिस्ता बनने का मौका मिले सरकारी मदद मिले तो वो दिन दूर नहीं जब संगर्ष की आग में तपी मिट्टी से बना ये सोना सोनेहरे 36 गड़ की बुनियाद बनेगा यमुना की कहानी जिसके सामने कई चुनाउतियां आई परिवारिक आग की आर्थिक इस्तिती भी सामने आई इसने कभी रुकी नहीं और त्यारी करते रही और आज एके शांदर सफलता हासिल करके ना सिर्फ दुर्ग बलकी संपुर 36 गड़ को गरवानित किया है निउस 18 चतिस गड़ के लिए दुर्ग से मितले श्ठाकुर